तो कैसे हो दोस्तों, मैं आशा करता हूं शानदार तरीके से आप लोग अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हो, अपनी सेहत, फैमिली और पढ़ाई का ध्यान काफी अच्छे से रख रहे हो। यहां पर काफी इंपॉर्टेंट मैं बात आप लोगों को बताने वाला हूं बिहेवियर के बारे में, और आगे चलकर एक आर्टिकल में भी हम लोग उसको यूज करेंगे। सबसे पहले आप लोग ये बताइए, अगर आप लोग घर से निकलकर चलते हैं और मार्केट में कहीं पर जाते हैं, हालांकि लॉकडाउन चल रहा है, ज्यादा जाना मिलता नहीं होगा, पर फिर भी एक उदाहरण लेकर मैं समझाने की कोशिश करूंगा। तो पता नहीं रास्ते में आप लोग कौन आदमी टकरा जाए जिसके साथ में आप लोग कभी मिले भी नहीं है, जिससे आप लोगों ने कभी बातें भी नहीं की हैं, और जरा सी देर में ही वो आपका दोस्त बन जाएगा। आपका दोस्त कब बनेगा? अगर उसको आप लोगों का बिहेवियर अच्छा लगेगा। तो कंडीशन क्या होती है, टाइम डिसाइड करता है कि लाइफ में आप लोगों को कौन मिलेगा। कहीं घूमने जा रहे हैं आप लोग, वहां पर दोस्त बन जाते हैं। तो ये टाइम के ऊपर डिपेंड होता है कि रास्ते में पता नहीं कौन टकरा जाए, किस कंडीशन में टकरा जाए। पर लेकिन आप लोगों का जो दिल होता है वो एक कुछ और ही चीज चाहता है, यानी कि हमेशा आप लोग ये सोचते हैं कि यार एक ऐसा कोई दोस्त होना चाहिए लाइफ में, यार ऐसा कोई हस्बैंड वाइफ होना चाहिए, ऐसा कोई बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड होना चाहिए। तो ये आप लोगों का दिल चाहता है, पर लेकिन एक्चुअल में लाइफ में रुकेगा कौन, वो आप लोगों का बिहेवियर डिसाइड करता है। चाहने से कुछ नहीं होता है, चाहे तो आप लोग पता नहीं क्या क्या चाहते हैं, चाहते तो इंसान ये भी है कि हाँ मैं भी प्रेसिडेंट बन जाऊं, पर लेकिन आप लोग का बिहेवियर ऐसा नहीं है कि आप लोग एक प्रेसिडेंट वाला बिहेवियर आप लोग के अंदर में हो, IAS बन जाओ, पर लेकिन IAS वाला बिहेवियर ही नहीं है आप लोग के अंदर। तो इसलिए पहले एक तरीके से अपने बिहेवियर पर काम करने की कोशिश करनी है कि हाँ एक ऐसा इंसान बन के रखना है जो कि अपने बारे में नहीं दूसरों के बारे में भी सोचे, और वही एक IAS की पोस्ट आप लोग बोल सकते हैं, वो एक तरीके से जॉब नहीं होती है। तो इसीलिए यहां पर सबसे पहली बात जो होती है वो आप लोगों का बिहेवियर होता है। तो इसलिए सबसे बड़ी बात जो होती है कि लाइफ में कौन आप लोगों के रुकने वाला है वो आप लोगों का बिहेवियर डिसाइड करेगा। और ये बिहेवियर के बारे में हम लोग आज एक आर्टिकल भी डिस्कस करेंगे। आप लोगों ने भी देखा होगा कुछ लोग ऐसे होंगे, भले ही आप लोगों से वो कुछ बोले ना, आप लोग और उनके पास में ही जाकर बैठ जाएं तो आप लोगों के दिल को सुकून मिल जाता है। मतलब एक तरीके से ऐसी पॉजिटिव वाइब्स देखने को मिलती है। कितना भी टेंशन हो यार, वो इंसान से दो, दो मिनट बात कर लो ना तो बिल्कुल माइंड ना हल्का हो जाता है। तो ये चीजें आप लोगों को लाइफ में देखने को मिलती है। अगर कोई ऐसा इंसान आप लोगों की लाइफ में है, उसको कभी छोड़ना नहीं है और कोशिश ये करनी है कि आप भी किसी की लाइफ में एक ऐसा इंसान बनो। तो ये काफी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ठीक है। आइए अब आगे चलते हैं। सबसे पहले एक बार नजर डाल लेते हैं यहाँ पर कोविड नाइनटीन के केसेस के ऊपर ऑल ओवर वर्ल्ड में क्या कंडीशन देखने को मिल रही है। तो टोटल मिलाकर 46 लाख आज के डेट में केस यहां पर आप लोगों को देखने को मिल रहे हैं, यानी कि 4.6 मिलियन जो केस है कोविड नाइनटीन के आज के डेट में आ चुके हैं ऑल ओवर वर्ल्ड से। टोटल मिलाकर 3 लाख से ज्यादा लोगों की जान जा चुकी है इस बीमारी की चपेट में, 3 लाख से ज्यादा लोग आ चुके हैं। बाकी ये वो खुशनसीब है 17 लाख के करीब लोग जो यहां से रिकवर होकर आ चुके हैं, यानी कि 1.7 मिलियन लोग जो हैं वो यहां से रिकवर होकर आ चुके हैं। अगर मैं आप लोग यहां पर कंट्री के बारे में बताऊं तो आप लोगों को पता है सबसे टॉप नंबर पर है यहां पर USA. यहां पर लगभग 14 लाख से ऊपर केस क्या 15 लाख के करीब होने वाले हैं और टोटल 88 जो थाउजेंड के करीब लोगों की अब तक जान जा चुकी है। दूसरे नंबर पर स्पेन है, तीसरे नंबर पर रसिया, चौथे नंबर पर UK. UK कहने के लिए चौथे नंबर पर है पर लेकिन डेथ के मामले में UK दूसरे नंबर पर है।
तीसरे नंबर पर इटली है यहाँ पर डेथ के मामले में, इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं। और चौथे नंबर पर यहाँ पर ब्राजील है, चौथे नंबर पर यहाँ पर फ्रांस है डेथ के मामले में, और स्पेन पांचवें नंबर पर है। वैसे केस के मामले में स्पेन दूसरे नंबर पर है। बाकी जो सबसे बुरी चीज मुझे यहां देखने को मिली आज, हम लोग चाइना को क्रॉस कर कर और पेरू को क्रॉस कर कर हम लोग ऊपर आ गए। हालांकि पेरू को पहले क्रॉस कर दिया था, पेरू को, पे, पेरू ने भी चाइना को यहां पर क्रॉस कर दिया है। पर लेकिन बात यह भी है कि चाइना में हो सकता है पता नहीं कितने केस है, ये इसके बारे में बता नहीं रहे। तो हम लोग यहां पर जो ग्यारह मेंबर की टीम होती है क्रिकेट की, उसमें इंक्लूड हो गए, यानी कि ग्यारहवां नंबर हमारा भी आ गया है। एक टाइम पर हम लोग बीस और तीस के भी बाहर थे, अब हम लोग ग्यारहवें नंबर पर यहां पर आ गए हैं। यहां पर टोटल जो केस है eighty five thousand seven hundred eighty four case हमारी कंट्री में अब तक देखने को मिल चुके हैं और टोटल मिलाकर दो हजार सात सौ तिरपन लोगों की जान अब तक जा चुकी है। यहां पर एक आर्टिकल डिस्कस करूंगा तमिलनाडु के बारे में। तो तमिलनाडु हमारी कंट्री में दूसरे नंबर पर सबसे ज्यादा केस लिए हुए हैं, अगर आप लोग नंबर ऑफ केसेस के बारे में यहां पर बात करते हैं तो। महाराष्ट्र टॉप पर चला है, तमिलनाडु दूसरे नंबर पर है। अच्छी बात यह है कि यहां पर जो नंबर ऑफ डेथ है वो काफी कम है एज कंपेयर टू अगर आप लोग महाराष्ट्र के साथ में कंपेयर करके इसको देखते हो तो। तो इसके साथ साथ में यहाँ पर इसके ऊपर आर्टिकल रहेगा, तो इसलिए इसके ऊपर ज्यादा फोकस दे रहा हूं। बाकी सारे राज्य की कंडीशन आप लोग जानते हैं कहां पर क्या क्या चीजें चल रही हैं। तो कभी केस ज्यादा बढ़ जाते हैं, कभी रुक जाते हैं। और सबसे जो बुरी बात है वो ये कि कल है सत्रह तारीख और लॉकडाउन ओपन होने वाला है, तो क्या क्या चीजें आगे चलने वाली हैं, किस तरीके से पार्शियली लॉकडाउन ओपन किया जाएगा, क्या चलेगा, वो चीजें आगे देखने को मिलने वाली है। तो उसके बारे में आगे नजर डालेंगे। आगे बढ़ता हूं यहाँ पर आज है सैटरडे, सैटरडे होता है रिवीजन। सैटरडे और संडे में कोशिश किया कीजिए कि चीजों को रिवाइज किया कीजिए जो भी आप लोगों ने पढ़ा है। Revision is the key of success. अगर रिवाइज नहीं करेंगे तो सब कुछ पढ़ा लिखा ऐसा ही धरा रह जाएगा। तो इसलिए जितना ज्यादा रिवीजन हो सके रिवीजन आप लोग जरूर किया कीजिए। एक साइकिल कंप्लीट कर देता है रिवीजन जब आप लोग रिवीजन करते हैं तो। और आज है सैटरडे, सैटरडे आप लोगों का निबंध भी होता है, एस्से भी होता है, तो इसके बारे में आप लोग ध्यान रखिएगा। एस्से आप लोग लिखने की कोशिश कीजिएगा। दो दिन रहते हैं आप लोगों के पास में। अगर SSC और Banking की आप लोग तैयारी कर रहे हैं तो एक छोटा सा एस्से आप लोग लिख सकते हैं, जितना वर्ड का शब्दों का आप लोग के एग्जाम में पूछा जाता है। अगर आप लोग स्टेट पीसीएस की तैयारी करें तो उसके हिसाब से शब्द चेंज कर लीजिएगा। पर अगर UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो वन थाउजेंड से जो आप लोगों को ट्वेल्व हंड्रेड जो वर्ड कम से कम लिखने हैं, ठीक है। तो इंडिया के सामने जो चैलेंज है वो साइंस है, नोट ए स्यूडो साइंस। तो इसके बारे में यहां पर बोलने की कोशिश की जा रही है। निबंध आप लोग तभी लिख पाएंगे अगर मैं आप लोगों को थोड़ा सा इसके बारे में बताऊं तो थोड़ा समझिएगा साइंस और स्यूडो साइंस में क्या डिफरेंस है। छद्म विज्ञान आप लोग इसको बोल सकते हैं। तो साइंस प्रॉब्लम है हमारी कंट्री में ढंग से डेवलप नहीं है। छद्म विज्ञान जो है वो एक तरीके से अपने आप कम होना स्टार्ट हो जाता है अगर साइंस अच्छे से डेवलप होती है तो। इसको पहले समझ लीजिए। अगर किसी चीज के ऊपर कोई एक्सपेरिमेंट किया जाता है, एक्सपेरिमेंट करने के बाद में वो चीज प्रूफ हो जाती है तो हम लोग बोलते हैं कि साइंटिफिकली प्रूवन फैक्ट है, ये चीजें सही है। तो ये बातें आप लोगों को देखने को मिलती है। पर लेकिन स्यूडो साइंस में क्या होता है, स्यूडो साइंस में आप लोगों को देखने को मिलेगा यहां पर कोई एक्सपेरिमेंट नहीं किया गया है, यहां पर अपने परसेप्शन रखे जाते हैं, अपना जो बेसिकली कोई बात हो गई उसको बोल दिया कि हाँ ऐसा कुछ हुआ करता था, भले उसके पीछे कोई एविडेंस ना हो, और फिर उसको एक तरीके से वो नहीं होता है कि किसी भी तरीके से उसको प्रूफ ये बताने की कोशिश की जाती है कि हाँ ये सही है, यानी कि ये साइंस का अपोजिट है। साइंस में एक्सपेरिमेंट करके प्रूफ किया जाता है ये हो गया, इसमें पहले मान लेते हैं कि ऐसा है और फिर उसको प्रूफ करने की कोशिश करते हैं। जैसे कि जैसे अभी रिसेंटली यहां पर कोविड नाइनटीन के चलते बहुत बड़ी डिबेट एक तरीके से स्टार्ट हो गई थी कि जो गाय का मूत्र है वो कैंसर को ठीक करता है, उसके अंदर कुछ ऐसी चीजें पाई जाती हैं, चलिए उसको मान लेते हैं। पर लेकिन स्टेटमेंट क्या है कि गाय का गोबर जो है वो कोविड नाइनटीन को ठीक कर देगा। चलिए उसको आप लोगों ने कोई एक्सपेरिमेंट किया होगा, वो चीजें मान लेते हैं कि हाँ ऐसा कुछ चल रहा है, पर लेकिन फिर जो बोला जा रहा है कि गाय का गोबर भी कुछ ना कुछ तो कर ही देगा, ये चीजें क्या हो गई, मान लिया कि हाँ कुछ ना कुछ जरूर करेगा और उसको प्रूफ करने की कोशिश की जा रही है। तो ये है, ये एक तरीके से स्यूडो साइंस। तो जहां पर साइंटिफिक टेम्पर होगा इंसान का, वहां पर स्यूडो साइंस होती है वो कम होनी स्टार्ट हो जाती है। तो चैलेंज साइंस है, अगर साइंस सही चलेगी तो फिर चीजें एक तरीके से सही होनी स्टार्ट हो जाती हैं। साइंस में क्या होता है, अगर कोई क्रिटिसाइज करता है तो ये उसको एक्सेप्ट करते हैं कि हाँ क्रिटिसिज्म हो रहा है, और ये उसको कंस्ट्रक्टिव वे में लेते हैं। यानी कि अगर किसी ने बोला कि आप लोगों ने जो एक्सपेरिमेंट किया है वो सही नहीं है, इसमें ऐसा होना चाहिए था, तो ये उसके ऊपर सोचते हैं कि हाँ ये सही बोल रहा है गलत बोल रहा है, और उसको फिर उसकी तरीके से प्रूफ करने की कोशिश करते हैं। इसमें क्या होते हैं, इसमें ये अड़ जाते हैं, ये बोलते हैं कि जो हमने बोल दिया वही सही है और तुम गलत हो। तो यहां पर बिल्कुल एक तरीके से कंडीशन जो है वो खराब वाली हो जाती है। एक तरीके से इनका जो नेचर है वो बिल्कुल भी क्रिटिसिज्म एक्सेप्ट करने वाला नहीं है। ये एक तरीके से जो यहां पर इनका अगर आप लोग देखोगे, ये जो होता है ये रिपीटेड मेथड को अपना जो भी इनका मेथड है उसको बार बार रिपीटेडली उसको एक्सपेरिमेंट कर कर देखते रहते हैं, ये सही है या गलत है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, और इंप्रूव वर्जन इसका लाया जा सकता है। ये एक बार सोच लेते हैं हाँ ये हम लोगों को करना है, और उसी के ऊपर टिके रहते हैं कि बिल्कुल यही सही है, इसमें और कोई चेंज हो ही नहीं सकता। तो ये बिल्कुल उस तरीके से आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो जिस तरीके से आज के डेट में सोसाइटी आप लोग देखते हैं, अगर एक एजुकेटेड सोसाइटी है और उसमें साइंटिफिक टेम्पर है तो फिर कहीं ना कहीं ये चीजें अपने आप वहां पर कम हो जाएंगी। तो ये इस तरीके से आप लोग इसको समझाने की कोशिश करनी है। तो साइंस और स्यूडो साइंस में डिफरेंस मैंने बताया। अब देखिएगा किस तरीके की कंडीशन आप लोगों को देखने को मिलती है। जब जब हमारी कंट्री में साइंस की रिलेटेड जो कांग्रेस होती है उसमें भी कई बार ऐसी बातें निकल कर आती हैं, बिना साइंटिफिक प्रूफ के कई सारी बातें कई सारे नेताओं के द्वारा तक बोली जाती है, जो कि कई बार बोला जाता है कि यह सही तरीका नहीं है। जनता एक बार को बोले समझ में आता है, वो लोग बोल रहे हैं जिनको जनता फॉलो कर रही है, तो फिर थोड़ी सी प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो इसके बारे में आप लोग आइडिया रखिएगा। मैंने दो स्लाइड भी शेयर की है टेलीग्राम पर जो साइंस और स्यूडो साइंस के बारे में डिफरेंस बताती हैं, उनको भी आप लोग देख लीजिएगा, तो आप लोग थोड़ा सा और अच्छे से इस आर्टिकल को, इस इस जो एसे को लिख पाएंगे। कुछ सर्च कीजिएगा जितना आप लोग सर्च कर सकते हैं, और एक अच्छा सा निबंध लिखने की कोशिश आप लोग को करनी है, ठीक है। तो ये इसके बारे में कोशिश कीजिएगा। एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट जो यहां पर ग्रुप के बारे में, आप लोग यहां पर ग्रुप में जाकर इस पर्टिकुलर एसे को लिख सकते हैं। अगर आप लोग चाहे तो कमेंट बॉक्स में भी आप लोग इस एसे को लिख सकते हैं, अगर फेसबुक पर आप लोग कनेक्ट नहीं है। ये इकलौता ग्रुप मैं चलाता हूं, कोई दूसरा ग्रुप मैं यहां पर नहीं चला रहा हूं। इसको आप लोग ज्वाइन कर लीजिए। इसमें टोटल मिलाकर पचास हजार से ज्यादा मेंबर अब तक यहां पर जुड़ चुके हैं। तो ये आप लोग यहां पर देखिए, फालतू की कोई भी पोस्ट आती है तो मैं उसको अलाउ नहीं करता हूं। कोई प्रमोशन चल रहा है फालतू के, कोई ना कोई लिंक पोस्ट करा है, कई सारी वल्गर चीजें पोस्ट की जाती हैं, तो आप लोगों को देखने को मिलेगा तीन हजार के करीब पोस्ट जो ऐसी हैं जो यहां पर अप्रूवल के लिए बची हुई हैं। ये मैक्सिमम मैं डिलीट कर देता हूं, बाद में इनको पढ़ता हूं। कई सारी स्टोरीज भी होती हैं, जो अच्छा लगता है उसको अलग अलग जगह, जैसे कि प्रोफाइल पे पहुंच गई, फेसबुक के पेज पर पहुंच गई, या फिर इंस्टाग्राम पर भी कई बार चीजें शेयर कर देता हूं मैं जो भी अच्छी लगती हैं। अगर आप लोग कोई ज्वाइन करने के लिए रिक्वेस्ट भेजते हैं तो आप लोगों की रिक्वेस्ट जो है लगभग 24 आवर के अंदर उसको एक्सेप्ट कर लिया जाता है। तो परेशान मत हुआ कीजिए कि सर एक्सेप्ट नहीं है, जब भी मुझे टाइम लगता है देखकर एक्सेप्ट उनको थोड़ा सा एक तरीके से एक्सेप्ट कर लिया जाता है। अगर कोई भी चीज आप लोगों को अच्छी नहीं लगती है ग्रुप में, तुरंत उसको रिपोर्ट कीजिए, वो मेरे तक पहुंच जाएगी और उसको फिर वहां से डिलीट कर दिया जाएगा। अगर 10 से ज्यादा मेंबर किसी पोस्ट को एक तरीके से इंसान को रिपोर्ट कर देंगे कि इंसान सही नहीं है इस ग्रुप के लिए, तो वो इंसान भी ग्रुप में नहीं रहेगा, ठीक है। ये है ग्रुप के लीडर जिनके द्वारा सबसे ज्यादा पोस्ट की जाती है लास्ट 28 डेज में, ठीक है। तो जैसे रिया राजपूत हो गया, श्रीदेवी सिंह हो गया, प्रियंका यादव हो गया, नीतीश कुमार हो गया, तो टोटल 10 मेंबर हैं यहां पर, ठीक है, जिनके द्वारा टोटल लास्ट 28 डेज में सबसे ज्यादा पोस्ट की गई है। दुनिया भर के क्वेश्चन इनके द्वारा पोस्ट यहां पर किए गए हैं। तो कोशिश किया करो कि जो भी क्वेश्चन पोस्ट किए जाते हैं इन लोगों के द्वारा उनको अटेम्प्ट आप लोग किया करो, ठीक है। तो ये आप लोगों की भी ड्यूटी है, क्योंकि अगर ये पोस्ट कर रहे हैं आप लोग अटेम्प्ट नहीं कर रहे हैं तो फिर उसका कोई मतलब यहां पर नहीं है। तो ये टोटल 10 मेंबर आप लोग यहां पर देख सकते हैं। तो आप लोग भी इन 10 मेंबर में आ सकते हैं, डेली क्वेश्चन पोस्ट करेंगे और आप लोग भी क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की कोशिश जरूर कीजिएगा। आइए अब आर्टिकल्स के ऊपर नजर डालते हैं। और हाँ, ये जो ग्रुप है लिंक उसी को ज्वाइन कीजिएगा जो वीडियो के नीचे है। कई बार उल्टे सीधे ग्रुप आप लोग ज्वाइन कर लेते हैं और फिर वहां पर आप लोगों से पैसे मांगे जाते हैं, तो फिर आप लोग बोलते हैं सर आप क्या कर रहे हैं, ठीक है। तो ये कोशिश आप लोग थोड़ा सा अपने आप ध्यान रखकर चीजों को देखेगा। आइए अब आर्टिकल्स के ऊपर नजर डालते हैं। जो आर्टिकल्स हैं यहाँ पर ये एक एक कर कर देखेंगे क्या क्या बातें की जा रही है। पहला आर्टिकल काफी इंपॉर्टेंट है, क्वारंटीन के बारे में बातें कर रहे हैं। जो राज्य हैं सब में अलग अलग तरीके से क्वारंटीन की फैसिलिटी को लेकर चला जा रहा है, तो ढंग से चीजें इंप्लीमेंट नहीं की जा रही है और लॉकडाउन खुलने वाला है तो कैसे लेकर चलना है। तमिलनाडु में अभी यहां पर प्रॉब्लम देखने को मिली कि जो ऑनलाइन बेसिकली जो शराब बेचने का काम था उसको ऑफलाइन बंद कर कर ऑनलाइन स्टार्ट कर दिया गया जो हाई कोर्ट के द्वारा। तो तमिलनाडु गवर्नमेंट सुप्रीम कोर्ट में पहुंची उसको लेकर, उसी के बारे में आर्टिकल है, नजर डालेंगे। बिहेवियर चेंज के बारे में बात कर रहा है, इंटरेस्टिंग बात है काफी आप लोगों को यहां पर बताऊंगा जो कि आप लोगों को भी जानने को मिलेगी। नेट के बारे में बात करें, एन डबल ई टी नीट, ठीक है, तो इसके बारे में थोड़ा सा जानेंगे क्या है, कई बार news में आप लोगों को देखने को मिलता है। यहां पर जो बात की जा रही है आज के में हॉट स्पॉट बन चुकी है जो मार्केट है, सब्जी मंडी है यहां पर कोविड नाइनटीन को लेकर, तो उसी के बारे में यहां पर बात की जा रही है। इसको जो बिहेवियर वाला आर्टिकल होगा और एक और जो यहां पर आर्टिकल होगा जो खासकर लिकर सेल वाला, उसमें मैं इसको कर, उसमें मैं इसको इंक्लूड करके चलूंगा, वहां से आप लोगों को पता चल जाएगा इसके बारे में कि क्या कंडीशन देखने को मिल रही है। लेक्चर की सारी पीडीएफ एक जगह इकट्ठी तमिलनाडु <laughs> तमिलनाडु नहीं सॉरी टेलीग्राम पर <laughs> टेलीग्राम पर मिल जाती है, वहां से जाकर आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है, तमिलनाडु से जाकर डाउनलोड कर लेना। तो वहां पर वहां पर 1 लाख से ज्यादा मेंबर जुड़ चुके हैं, तो आप लोग भी उसका पार्ट बन जाइए ताकि प्रॉपर टाइम पर आप लोगों को चीजें मिलती रहे। आइए अब आर्टिकल की ओर चलते हैं, ऐसे जरूर लिखिएगा, ठीक है। जो सबसे पहले यहां पर बात की जा रही है, बात की जा रही है क्वेश्चन ऑफ क्वारंटाइन। इसके बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए, तभी आप लोग चीजों को समझ पाएंगे। इसका मतलब क्या होता है। स्टार्टिंग में ये सब सुनने में ये लगता था पता नहीं यार क्या है ये, पर लेकिन आज के डेट में तो इतनी बार सुन चुके हैं कि अगर आप लोग किसी ऐसे इंसान से पूछेंगे जो पढ़ा लिखा नहीं है वो भी इसका मतलब बता देगा।
इसका मतलब ये होता है बेसिकली अगर कोई इन्फेक्टेड पर्सन है या फिर कोई एनिमल है, ठीक है, इन्फेक्टेड वो हो गया है, तो उसको दूसरे लोगों से या दूसरे जानवरों से उसको दूर रखो। यानी कि अगर एनिमल है तो एनिमल से दूर रखो और इंसान है तो इंसानों से दूर रखो, ताकि वो जो बीमारी है वो दूसरे लोगों तक न पहुंच सके। तो सेंटर और स्टेट जो है यहाँ पर क्वारंटीन की फैसिलिटी को लेकर काफी ज्यादा रस्साकसी में रहते हैं। बल्कि अलग अलग राज्य अगर आप लोग आज के डेट में देखेंगे तो अलग अलग राज्य में अलग अलग अपना प्रोविजन यहां पर देखने को मिलता है। तो राइटर जो बोल रहे हैं वो बोल रहे हैं ये सही तरीका नहीं है, इस तरीके से चीजों को लेकर चल रहे हो ये और ज्यादा प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। बहुत सारे माइग्रेंट वर्कर और उनकी फैमिलीज जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में काम कर रहे थे वो अपने अपने घरों पर पहुंच रहे हैं। खासकर लॉकडाउन तो लगा दिया गया पर लेकिन बहुत सारे लोग चलना स्टार्ट हुए और वो अपने अपने गांव तक पहुंच रहे हैं। कई बार यहां पर जो फैसिलिटी भी प्रोवाइड कराएगी, कई सारे ऐसे हैं कि जो विदेशों से भी यहां पर आए अपनी कंट्री में, कई सारे फंसे हुए थे अलग अलग जगह पर। तो ये अलग अलग तरीके से जहां जहां से भी जो लोग थे वो यहां पर अपने घर आए बाई ट्रेन, बाई एयरक्राफ्ट, बहुत सारे लोग पैदल भी आप लोग यहां पर देखने को मिलते हैं। तो इसके चलते जो लॉकडाउन है उसको जो रेगुलेटर है वो है सेंटर। तो सेंटर को यहां पर एक यूनिफॉर्म यहां पर क्वारंटीन की फैसिलिटी मिलनी चाहिए थी, ये इसे इंप्लीमेंट करनी चाहिए थी, जो कि राज्य के अंदर नहीं देखने को मिल रही है। यानी कि अगर किसी पर्टिकुलर पर्सन को बीमारी हो गई है, ठीक है, कोविड नाइनटीन की बीमारी उसको लग गई है और वो पर्सन बिहार का है, तो बिहार में क्वारंटीन का जो टाइम ड्यूरेशन है वो अलग है, फैसिलिटी अलग है। अगर वो उत्तर प्रदेश का है तो वहां पर क्वारंटीन की फैसिलिटी अलग है, अलग है। तमिलनाडु में जाता है तो वो सारी चीजें आप लोग को अलग अलग देखने को मिलेगी। यानी कि कोविड नाइनटीन बीमारी है पर लेकिन उसका ट्रीटमेंट जो है क्वारंटीन में रखने का, फैसिलिटी प्रोवाइड कराने का, वो सबका अलग अलग है। तो ये क्या होता है इसकी वजह से, इसकी वजह से ये होता है जहां पर फैसिलिटी अच्छी मिलती है वहां पर तो बीमारी ठीक हो जाती है, पर लेकिन जहां पर फैसिलिटी अच्छी नहीं होती है वो फिर लोग होते हैं उनकी जान तक चली जाती है। तो इसीलिए यहां पर जो खासकर आज के डेट में अगर आप लोग देखें कई सारे राज्य के अंदर तो ये प्रॉब्लम काफी ज्यादा देखने को मिल रही है। कंफ्यूजन यहां पर रहता है क्वारंटीन के पैसेंजर को लेकर कि उनको किस तरीके से लेकर चलना है। अभी आप लोगों को पता है कई सारे लोगों के लिए ट्रेन चलाई जा रही है अलग अलग एरिया से। आज की डेट में अगर आप लोग देखेंगे दिल्ली से भी यहां पर ट्रेन चलाई जा रही है और वो ट्रेन पहुंच रही है बेसिकली अलग अलग एरिया में। कल की मैं आप लोगों को बात बताता हूं, हमारे यहां पर भी घर पर कुछ लोग हैं जो कि काम करने के लिए रहते हैं, जो कि हावड़ा से हैं, वेस्ट बंगाल से। तो वो जो लोग हैं अभी उनको भी जाना है, तो उनके लिए मैं रिजर्वेशन चेक कर रहा था कि रिजर्वेशन क्या है। अभी यहाँ पर फिलहाल कोई रिजर्वेशन नहीं मिल रहा है, जो भी रिजर्वेशन है पांच छह दिन के लिए ओनली उसको ओपन किया हुआ है और एक अच्छा खासा पैसा भी उनसे ले रहे हैं, यानी कि फ्री में किसी को नहीं पहुंचा रहे हैं, अच्छा खासा पैसा ले रहे हैं और तब यहां पर उनको भेज रहे हैं। तो मान लीजिए अगर कोई यहां से आज की डेट में अगर कोई यहां पर आप लोग दिल्ली से लगाइए, दिल्ली से अगर कोई यहां पर, क्योंकि ट्रेन दिल्ली से मिलेगी, अगर कोई हावड़ा जाता है तो अगर कोई इस तरीके से हावड़ा जाता है दिल्ली से यानी कि वेस्ट बंगाल के अंदर में, तो मान लीजिए पर्सन यहां से जाएगा और उसको वहां पर जिन भी लोगों के साथ में जाएगा, कहीं ना कहीं किस तरीके से हो सकता है कि जहां पर आज के डेट में वो निकले और फिर रास्ते में कहीं ना कहीं इन्फेक्टेड हो जाए, फिर जहां पर वो जाकर रह रहा है वहां पर उसको क्वारंटीन में रखने की कोशिश की जाती है। पर लेकिन इसका अलग अलग तरीका है सारे राज्य के अंदर में। तो ये काफी बड़ी प्रॉब्लम आज के डेट में देखने को मिल रही है, यानी कि लोग अपने घर पर जा तो रहे हैं पर लेकिन ये जो बीमारी है वो एक तरीके से ज्यादा बढ़ने के यहां पर चांस और ज्यादा बढ़ जा रहे हैं। जैसे आज के डेट में अगर आप लोग बात करें यहां पर जो सेवरल स्टेट है उनका रेस्पॉन्स जो है वो बिल्कुल फ्लैट आप लोग बोल सकते हैं। फ्लैट फुट नहीं होता है बिल्कुल, जिसका पैर जो होता है चपटा होता है, यानी कि काम करने के लिए तैयार नहीं है, ये एक तरीके से इस तरीके से बोलने की कोशिश की जा रही है। ट्रेन जो थी यहाँ पर, जो बेसिकली बेंगलोर से बात की जा रही है, ट्रेन जो पैसेंजर की जो बेंगलोर से जो यहाँ पर एक तरीके से चले यहाँ पर, तो कोई भी यहाँ पर एक तरीके से इंस्टीट्यूशनल क्वारंटीन उनके लिए नहीं प्रोवाइड कराया गया। चौदह दिनों का नॉर्मली क्वारंटीन की बात की जाती है, पर ढंग से क्वारंटीन की फैसिलिटी प्रोवाइड नहीं कराई जा रही है। लोगों को क्या किया जा रहा है, कुछ लोगों को यहाँ पर होटल में रखा जा रहा है, उनसे फिर उसका चार्ज लिया जा रहा है। तो मान लीजिए कोई गरीब आदमी है, उसके पास में तो फैसिलिटी नहीं है, तो फिर उसके लिए क्या करना है, तो देखिए मान लीजिए बैंगलोर के जो इस तरीके से यहाँ पर उनको क्या किया गया, ऑप्शन किया गया कि होटल में जाकर आप लोग रख सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर वैसे तो गवर्नमेंट की कोई क्वारंटीन की फैसिलिटी नहीं थी, तो चलिए उनको हॉस्टल में, हॉस्पिटल में, सॉरी होटल में रख दिया, ठीक है। होटल, हॉस्पिटल, हॉस्टल एक ही जैसे हैं सारे। <laughs> अगर बात करें उत्तर प्रदेश की और बिहार की, तो ये क्या कर रहे हैं, ये एक अलग तरीके से लेकर चल रहे हैं। वहां पर कई सारे जो लोग थे जिनको क्वारंटीन में रखा गया था, वो क्वारंटीन को छोड़ के भागे, उनको लगा यार यहां पर तो मर जाएंगे, कुछ भी फैसिलिटी प्रोवाइड नहीं करा पा रहे हैं। तो इसकी वजह से कई सारे ऐसे एरिया थे जैसे उत्तर प्रदेश बिहार के अंदर में लोग वहां से निकल कर भाग गए जैसे उनको मौका मिला। केरला के बारे में अगर आप लोग बात करते हैं तो चौदह दिन का इंस्टीट्यूशनल क्वारंटीन बोला गया था सेंटर के द्वारा, पर लेकिन केरला में क्या बात कर रही है स्टेट गवर्नमेंट कि सात दिन तो इनको इंस्टीट्यूशन में रखो और सात दिन इनको घर में रखो, यानी कि आप लोग इनको आधे टाइम यहां पर रखो, आधे टाइम इनको घर पर भेज दो, इनके होम क्वारंटीन रखो। आप लोग ये समझिए अगर किसी पर्टिकुलर पर्सन के कोई सिम्टम्स है, हालांकि कई बार तो सिम्टम्स शो नहीं करते हैं और उसको घर में रखा जा रहा है, घर में बच्चों से भी मिलेगा, अपने माता पिता से भी मिलेगा, तो ये इस तरीके से और ज्यादा चांस यहां पर हो जाते हैं कि बीमारी के बढ़ने के। यानी कि लॉकडाउन खत्म होने वाला है कल सत्रह तारीख को, और अब तक हम लोग ये डिसाइड नहीं कर पाए कि क्वारंटीन तक की फैसिलिटी को कैसे लेकर हम लोग को चलना है, तो कितना सही डायरेक्शन में हम लोग चल रहे हैं, तो ये सोचने वाली बात यहां पर देखने को मिलती है। देखिए ये तो पता है कि कल जो है वो फुल विड्रॉल नहीं होने वाला है लॉकडाउन का, या तो पार्शियल विड्रॉ होगा या फिर कुछ और यहां पर प्रतिबंध लगाकर चीजों को आगे लेकर चला जाएगा। अब यहां पर मूवमेंट जो है हो सकता है कुछ थोड़ा सा और ओपन किया जाए लोगों के लिए। अगर जो लोग हैं एक एरिया से दूसरे एरिया में जाएंगे, रेल के थ्रू, रोड के थ्रू अपने घर पहुंचेंगे या फिर विदेशों से अंदर कंट्री के अंदर आएंगे, अब उनको कैसे लेकर चलना है उसके लिए एक प्रॉपर एक फ्रेमवर्क होना चाहिए क्वारंटीन का, जो कि अब तक आप लोगों ने यहां पर इंप्लीमेंट नहीं किया गया है। एक प्रॉपर पीरियड होना चाहिए। अब कोविड नाइनटीन तो एक ही बीमारी है, कोई सात दिन रख रहा है, कोई चौदह दिन रख रहा है, कोई एक भी दिन नहीं रख रहा है, बोल रहा है घर जाकर रहो अपना आराम से। तो इस तरीके से ऑल राज्य को यहां पर जो बीमारी है उसके लिए ट्रीटमेंट यहां पर लोगों को एक जैसा देना चाहिए। कम से कम एक बेस लाइन होनी चाहिए कि चौदह दिन तक तो यहां पर रखना ही रखना है, बाकी आप लोग आगे सोच लो अलग अलग राज्य वो क्या करेंगे, यानी कि बेसिक चीज होना चाहिए। जैसे कि मॉर्निंग में अगर मैं आप लोगों को उठकर बोलूं कि कम से कम दो गिलास तो पानी आप लोगों को पीना ही चाहिए अगर अपनी बॉडी को आप लोग को अच्छे से रखना है, तो ये कम से कम होना चाहिए। बाकी तीन चार भी आप लोग पी सकते हैं आप लोगों की कैपेसिटी के हिसाब से, तो वो बात आप लोग बोल सकते हैं कि इतने दिन तो कम से कम रखो। एक डिसेंट और फ्री, एक तरीके से फ्री ऑफिशियल एकोमोडेशन उनको प्रोवाइड कराओ, जो खासकर चाहते हैं उनके लिए कोई फैसिलिटी प्रोवाइड कराओ। अगर कोई प्राइवेट में क्वारंटीन चाहता है, नहीं चाहता है गवर्नमेंट की चीजों में रहना, तो उसके लिए प्राइवेट क्वारंटीन की होटल वगैरह की आप लोग उसके लिए व्यवस्था कराओ, जिसको पैसे की कोई दिक्कत नहीं है, ठीक ठाक आदमी है। अगर कोई यहां पर ऐसा है जिसके पास में पैसा नहीं है तो उसके लिए कम से कम गवर्नमेंट फैसिलिटी प्रोवाइड कराए। तो ऐसा तो नहीं कर सकते ना कि उनको मरने के लिए छोड़ दिया जाए। तो ये चीजें आप लोगों को समझनी पड़ेगी और सब राज्य में ये इक्वल तरीके से इंप्लीमेंट करनी पड़ेगी।
रोड अक्रॉस द स्टेट अगर आप लोग देखोगे आज के में सबसे ज्यादा इन्फेक्शन और ट्रांसमिशन आप लोगों को देखने को मिल रहे हैं। एक राज्य से आ रहे हैं दूसरे राज्य में पहुंच रहे हैं, उसकी वजह से किसी राज्य में ज्यादा है बीमारी है, किसी में कम है। कई सारे राज्य डेटा भी छिपा रहे हैं, जैसे वेस्ट बंगाल के बारे में हम लोगों ने डिस्कस किया था। तो इसी के चलते हमारी कंट्री में पिचासी हजार से ज्यादा केस हो चुके हैं। तो आज के डेट में अगर आप लोग नजर डालेंगे 85,000 के करीब यहां पर केस जो है वो क्रॉस कर चुके हैं। इस तरीके से चलते अगर यही कंडीशन चलती रही तो लॉकडाउन ओपन होगा तो प्रॉब्लम और ज्यादा बढ़ती नजर आएगी, क्योंकि अब, अब तक भी यहां पर गवर्नमेंट के द्वारा कोई स्टेप नहीं उठाए गए हैं। अगर हेल्थ मिनिस्ट्री के बारे में आप लोग बात करते हैं, उसके द्वारा एडवाइस किया गया यहां पर टेंथ मई को कुछ यहां पर चीजें दी गई, एडवाइस दी गई, यहां पर अप्रूव किया गया कि होम आइसोलेशन होना चाहिए। अब यहां पर होम आइसोलेशन अगर आप लोग कर रहे हैं पेशेंट को जिसमें वेरी माइल्ड सिम्टम्स हैं, pre symptoms of the cases आप लोग बोल सकते हैं। USA में बहुत सारे ऐसे केस निकल कर आए बाद में जिनमें स्टार्टिंग में सिम्टम्स थे ही नहीं। अगर उनको होम में आप लोग रख रहे हो तो एक तरीके से पूरे घर वालों को आप लोग वो एक तरीके से बीमारी फैलने का न्योता दे रहे हो। तो इस तरीके से सेंट्रल गवर्नमेंट को और स्टेट गवर्नमेंट को यहां पर कम से कम मिलकर काम करना चाहिए। बोथ जो भी यहां पर आज के में केस बढ़ रहे हैं तो फैसिलिटी जो है भी है हेल्थ की, उसके ऊपर और प्रेशर बढ़ेगा। तो इसके चलते आप लोगों को लिमिटेड यहां पर जो चीजें देखने को मिल रही है, पेड क्वारंटीन की फैसिलिटी आप लोगों को देखिए सारी चीजें बढ़ानी पड़ेगी, पेड क्वारंटीन भी, फ्री क्वारंटीन भी, और लोगों को और फैसिलिटी यहां पर प्रोवाइड करानी पड़ेगी, क्योंकि जैसी पॉलिसीज आप लोगों की चल रही है उससे लग नहीं रहा है कि यहां पर चीजें कुछ ढंग से सुधरने वाली है। ठीक है, तो शेख चिल्ली वाली हालत यहां पर देखने को मिल रही है, यानी कि आनन फानन में कुछ भी किया जा रहा है, एक प्रॉपर प्लान के थ्रू काम नहीं किया जा रहा है, ऐसा आप लोग यहां पर बोल सकते हैं। तो यह है कंप्लीट आर्टिकल जिसके बारे में आप लोग को आइडिया रखना है। आगे चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। नेक्स्ट आर्टिकल की ओर चलने से पहले आप लोग फिर से इसके ऊपर नजर डालिए। यह है तमिलनाडु। तमिलनाडु में दूसरे नंबर पर सबसे ज्यादा केस हमारी कंट्री में देखने को मिल रहे हैं। अब आप इस आर्टिकल को ढंग से समझ पाएंगे। आर्टिकल को समझिए, यहां पर बात की जा रही है TASMAC। अगर आप लोग तमिलनाडु के हैं, तमिलनाडु से बिलोंग करते हैं, साउथ इंडिया से, तो आप लोग इसको देखते ही आप लोगों के चेहरे पर एक तरीके से मुस्कुराहट आ जाएगी। क्यों? क्योंकि ये जो काम करती है यहाँ पर तमिलनाडु, तमिलनाडु स्टेट कॉर्पोरेशन, ये यहाँ पर मार्केटिंग कॉर्पोरेशन, ये कंपनी है गवर्नमेंट की, और ये क्या करती है, ये जैसे कि आप लोग शराब वगैरह अल्कोहल बेवरेजेस वो बेचने का काम करती है होलसेल और रिटेल प्राइस पर। तो ये है यहाँ पर तमिलनाडु का एक तरीके से आप लोग बोल सकते हैं दारू बेचने वाली कंपनी। ठीक है, ये है बेसिक मतलब इसका। हेडक्वार्टर इसका चेन्नई में, फाउंडर थे इसके एमजी रामचंद्रन। इसको जो फाउंड किया गया था 1983 में बनाया गया था। लगभग उनतीस हजार के करीब आज के डेट में इसमें जो इंप्लॉय है वो काम कर रहे हैं। पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन तमिलनाडु गवर्नमेंट है। तो इसके बारे में जानना जरूरी था, तब आप लोग यहां पर आर्टिकल को समझ पाएंगे। तो तमिलनाडु के अंदर की बात की जाए पर्टिकुलर पर, लेकिन किसी भी राज्य में अगर आज के डेट में आप लोग जाते हैं, हर राज्य गवर्नमेंट के पास में एक अच्छा खासा रिवेन्यू जनरेट करने का तरीका होता है कि वो अल्कोहल को बेचता रहे। आप लोगों ने देखा है कि इतने सारे लोग मर रहे हैं, शराब पीकर एक्सीडेंट हो रहे हैं, फिर भी स्टेट गवर्नमेंट जो है ये अल्कोहल बेचना बंद क्यों नहीं कर रहे हैं? क्योंकि इससे बहुत ज्यादा पैसा आता है। जहां पर रिवेन्यू होता है वहां पर सारी चीजें फिर साइड में हो जाती है। पैसा एक ऐसी चीज हो गई आज के डेट में, अगर पैसा है तो सब चीजें सही है, अगर पैसा नहीं है तो फिर सब चीजें बर्बाद हैं। ऐसी सिचुएशन बनाने की कोशिश की जाती है।
जिनके पास से पैसा नहीं है वो बेकार लोकल तरीके की, लोकल लेवल की शराब दारू खरीद कर पी, पीना पसंद करेंगे। जिसके पास से पैसा है वो अच्छी खासी चैंपियन जैसी दारू पीना पसंद करते हैं जो हजारों में आती है यहाँ पर। तो इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं। तो कंडीशन क्या है, कंडीशन यहाँ पर पैसे का खेल सारा देखने को मिल रहा है और यहाँ पर कहीं ना कहीं राज्य की भी एक तरीके से मजबूरी आप लोग यहाँ पर बोल सकते हैं। दो चीजों में कॉन्फ्लिक्ट हो गया है। एक तो यहाँ पर जो फिस्कल हेल्थ के बारे में बात करें, यानी कि पैसा नहीं है राज्य के पास में, दूसरा पब्लिक हेल्थ जो है वो बिगड़ती जा रही है, उनके लिए पैसा चाहिए, यानी कि राज्य के पास में राजस्व भी नहीं है, वो खत्म होता जा रहा है। इस टाइम पर लॉकडाउन चल रहा है, सारी चीजें ठप पड़ी हुई हैं और उस टाइम पर यहां पर यह भी देखना है कि किस तरीके से जो पब्लिक हेल्थ है वो अच्छे से लेकर चलनी है। तो तमिलनाडु के द्वारा अभी यहां पर क्या किया, सुप्रीम कोर्ट में पहुंच गए। सुप्रीम कोर्ट में पहुंचे, जो मद्रास हाईकोर्ट का डिसीजन आया उसके खिलाफ में। मद्रास हाईकोर्ट ने क्या बोला, मद्रास हाईकोर्ट ने यह बोला कि जो रिटेल स्टोर पर, यानी कि जैसे यहां पर आप लोग देख रहे हैं सब लोग यहां पर दारू खरीदने के लिए सामने खड़े हुए हैं, तो यहां पर क्या होगा, सब लोग एक तरीके से झपेटा मार रहे हैं, एक दूसरे के ऊपर एक तरीके से चिपटने के लिए तैयार हैं, जबकि सोशल डिस्टेंसिंग यहां पर होनी चाहिए। हो सकता है कोई एक यहां पर बीमार हो, हो सकता है शराब देने वाला ही बीमार हो, या फिर हो सकता है कोई एक बीमार हो और उसे शराब देने वाले को लग जाए और फिर जो भी शराब लेने आएंगे यहां पर फिर सबको वो बीमारी लग जाए, तो कुछ भी कंडीशन हो सकती है। तो यहां पर हाईकोर्ट के द्वारा यह बोला गया कि भैया आप लोग रिटेल जो स्टोर है वहां पर शराब बेचना बंद करो, आप लोग ऑनलाइन शराब बेचो ओनली। पर लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो देखने को मिली, राज्य गवर्नमेंट ने इसको मानने से मना कर दिया और वो डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए। उनके द्वारा टॉप कोर्ट में जाकर यहां पर बोला गया कि इस तरीके से हमारा जो एग्जीक्यूटिव एरिया है उसमें स्टेट जो हाई कोर्ट है वो एंट्री करने की कोशिश कर रहा है। हालांकि हाई कोर्ट की जगह अगर हम लोग सुप्रीम कोर्ट के बारे में बात करें, वो यहां पर कहीं ना कहीं पॉलिसीज के बारे में ज्यादा सोचता है स्टेट गवर्नमेंट के हिसाब से, और जिसी तरीके से यहां पर ये इसके डिसीजन आते हैं वो यहां पर दिखता भी है कि ये कोशिश करता है कि एग्जीक्यूटिव मैटर में इंटरफेयर न किया जाए। एक केस में इसके द्वारा क्या किया गया, ब्लैंकेट बैन लगाने से मना कर दिया लिकर शॉप के ऊपर। इसी तरीके से अनदर केस में क्या किया गया, सुप्रीम कोर्ट के द्वारा सजेस्ट किया गया कि ऑनलाइन सेल और जो होम डिलीवरीज है उनको तो आप लोग अलाउ रखो, बाकी दूसरे ऑप्शन पर इंपोज कर देते हैं कई बार। तो एक तरीके से गवर्नमेंट का ऑप्शन जो है उसको भी कई बार फॉलो करने की कोशिश की जाती है। यानी कि सुप्रीम कोर्ट का बेसिकली ये फंडा रहता है कि किसी के मैटर में इंटरफेयर नहीं किया जाए, ये एग्जीक्यूटिव मैटर होते हैं, उनको अपने हिसाब से काम करने दो। अगर कल को हेल्थ भी बिगड़ेगी तो फिर भी उन्हीं को संभालना है, पर लेकिन एक तरीके से बैलेंस बनाकर चलना काफी ज्यादा जरूरी है। तो तमिलनाडु का जो केस था उसमें स्टे लगा दिया गया हाई कोर्ट के ऑर्डर पर और एक तरीके से बोला गया कि एक तरीके से एक तरीके से फिर से स्टार्ट करना है। जो भी यहां पर तमिलनाडु के द्वारा जो स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा TASMAC state run जो आउटलेट है उन पर फिर से शराब बेचना स्टार्ट कर सकते हैं। तो मद्रास हाई कोर्ट ने क्या किया था, स्टेट गवर्नमेंट को बोला था कि आप लोग लिकर शॉप जो है वो बंद कर दीजिए, ऑनलाइन आप लोग बेचिए। रीजन क्या था, रीजन ये था कोई भी फिजिकल डिस्टेंस मेंटेन नहीं रख पा रहा था, तो इसके चलते यहां पर ये सारी प्रॉब्लम देखने को मिली। तो स्टेट गवर्नमेंट यहां पर इनको इन सब चीजों को मैनेज ही नहीं कर पा रही थी, बहुत सारी भीड़ यहां पर निकल कर आ गई, तो इसके चलते यहां पर जो प्रॉब्लम थी बहुत बड़ी प्रॉब्लम देखने को मिली। तो हाई कोर्ट ने क्या लगा दिया, इसके ऊपर बैन लगा दिया कि ओनली ऑनलाइन बेचो, ऑफलाइन आप लोग मत बेचो। तो तमिलनाडु जो गवर्नमेंट है वो इसको यहां पर फिर से स्टार्ट करने के लिए तब वहां पर वो कोर्ट में पहुंची और उनके द्वारा बोला गया कि यहां पर इसको स्टार्ट करना है। पर लेकिन अगर आप लोग आज के में नंबर ऑफ पॉजिटिव केस के बारे में बात करें तमिलनाडु के अंदर में, तो दूसरे नंबर पर है सबसे ज्यादा हमारी कंट्री के।
और इस तरीके से ये अगर यहाँ पर रिवेन्यू के ऊपर फोकस कर रहे हैं वो किसके लिए, कि हेल्थ के ऊपर लगाया जाए, और हेल्थ बिगाड़ने के लिए ऑलरेडी आप लोग तैयार हैं, तो कम से कम थोड़ा सा तो यहाँ पर एक तरीके से ऑब्जेक्शन थोड़ा होना चाहिए था। तमिलनाडु गवर्नमेंट को भी थोड़ा सोचना चाहिए। एक तरीके से नो मोरल ऑब्जेक्शन यहाँ पर कोई भी ऐसा देखने को मिल रहा है, मोरल ऑब्जेक्शन, कोई फिजिकल डिस्टेंस नहीं देखने को मिल रही है। प्रॉपर तरीके से यहाँ पर ये जो शराब इस यहाँ पर बेची जा रही है, एक तरीके से शराब नहीं बेची जा रही है, कोविड नाइन्टीन बेचा जा रहा है, यानी कि ये बहुत ज्यादा लार्ज स्केल पर बढ़ने वाली है। एक तरीके से जो चेन्नई सिटी यहाँ पर बहुत लार्ज स्केल पर अगर आज के डेट में आप लोग देखोगे जो होलसेल वेजिटेबल और फ्रूट मार्केट है वहां पर भी ये प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। जैसे आप लोग यहां पर देखिए, ये पिक्चर है यहां पर पर्टिकुलर एरिया की, ये समझिए यहां पर ये चेहरे पर ये इस तरीके से ओनली इसको लगाने से क्या काम चल जाएगा। जिस तरीके से यहां पर देखिए एक दूसरे से कितना सटकर यहां पर खड़े हुए हैं। अगर यहां पर किसी एक पर्सन को भी हो गई और वो किसी को टच करता हुआ भी चला गया, एक तो साउथ इंडिया की बात करते हैं तो आप लोग ये समझिए सबसे पहले कि साउथ इंडिया में तमिलनाडु के बारे में अगर आप लोग बात करते हैं तो यहां पर सबसे पास में आप लोगों को देखने को मिलेगा इक्वेटर के, और गर्मी रहती है, पसीना रहता है। अगर एक इंसान को पसीना आ रखा है और उसको कोविड नाइन्टीन की बीमारी लगी है तो जिस जिस भी चीज को टच करता हुआ जाएगा उस उस चीज पर वो बीमारी लगती चली जाएगी और सब लोगों तक ये बीमारी बहुत ही आसानी से पहुंचती चली जाएगी। तो स्टेट गवर्नमेंट जो है यहां पर जो आर्ग्यूमेंट कर रही है हाई कोर्ट के अंदर, तो देखिए पॉलिसी मैटर के लिए वो चलिए सही है, सुप्रीम कोर्ट ने जो भी स्टेप लिया सही है, पर लेकिन अब यहां पर स्टेट गवर्नमेंट को भी यहां पर कम से कम सोचना चाहिए कि आज की डेट में जो बीमारी फैल रही है इस तरीके से वो किस लेवल पर अपने आप को ले जाने वाले हैं। अगर पॉसिबल हो सकता ऑनलाइन बेचते रहते, थोड़ा सा नुकसान होता हालांकि स्टेट गवर्नमेंट को, उसमें क्या नुकसान होता, उसमें यह नुकसान होता है कि यहाँ पर क्या होता है, इनका जो स्टाफ होता है ना वो चार्ज करता है हर एक जो सेल करते हैं उसमें पांच से दस रुपए एक्स्ट्रा, तो उनका जो रिवेन्यू है वो पांच से दस रुपए अगर एक सेल पर लगाते हैं और जब उनको इकट्ठा करके जोड़ते हैं तो करोड़ों में वो कमाई हो, कमा, इनके करोड़ों में वो कमाई हो जाती है। तो अगर ऑफलाइन की जगह ऑनलाइन बेचेंगे तो वो वाली कमाई इनकी नहीं हो पाती है। तो ये क्या कर रहे हैं बेसिकली, ये अपनी कमाई के ऊपर फोकस कर रहे हैं। तो इस तरीके से ओवर क्राउडिंग जो लो यहाँ पर एरिया हो रहा है, स्टेट गवर्नमेंट को यहाँ पर कम से कम ढंग से काम करना चाहिए। अगर ऐसे चलते रहे तो जो रिवेन्यू ये जहां पर कमाने की कोशिश करें वही रिवेन्यू यहाँ पर ये यूज करेंगे फिर बीमारी को ठीक करने में। तो वही बात हो गई, पहले तो पूरी जिंदगी लग गई पैसा कमाने में और फिर पूरी जिंदगी जब पैसा कमा लिया तो बर्बाद कर दिया पूरे शरीर को, अब वो पैसा यूज कर रहे हैं उस शरीर को ठीक करने के लिए। तो क्या मतलब है इस चीज का? तो वही काम यहां पर तमिलनाडु गवर्नमेंट करने की कोशिश कर रही है। तो थोड़ा सा सुधर जाना चाहिए, यही इसी में फायदा है और इसी में भलाई है, पर लेकिन सुधरने का कोई चांस यहां पर नजर नहीं आ रहा है, जो कि कंडीशन यहां पर दिख रही है। तो इसके बारे में यह था आर्टिकल जो कि आप लोगों को पसंद आया होगा। और ये थोड़ी सी चीजें आप लोग भी ध्यान रखिए, मार्केट से कुछ भी आप लोग लेने जा रहे हैं तो इनसे कोशिश कीजिए कि थोड़ी सी सोशल डिस्टेंसिंग बनाकर रखिए। नेक्स्ट आर्टिकल बिहेवियर के बारे में बात करते हैं। अगर बिहेवियर के बारे में बात करूं तो इससे अच्छा उदाहरण आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगा। स्वच्छ भारत मिशन हमारी कंट्री में स्टार्ट किया गया, जिसको स्वच्छ भारत मिशन को 2 अक्टूबर 2014 में स्टार्ट किया गया था महात्मा गांधी जी की जयंती के चलते। फिर बोला गया दो तक यहाँ पर इसको एक सौ बर्थ एनिवर्सरी जब महात्मा गांधी जी की सेलिब्रेट की गई यहाँ पर हमारी कंट्री में, तब तक हमारी कंट्री को स्वच्छ भारत के तहत स्वच्छ बनाना है कंप्लीटली। और ये सब जगह इंप्लीमेंट किया गया। चार हजार इकतालीस के करीब टाउन है सेंसस 2011 के हिसाब से अगर हम लोग बात करते हैं। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो आप लोगों को मैं बताने वाला हूं वो है यहां पर बिहेवियर चेंज। बिहेवियर चेंज मतलब मान लीजिए किसी पर्टिकुलर पर्सन को आदत है कि खुले में शौच करना है उसको जाकर, अब अगर घर पे आप लोग टॉयलेट बना देते हैं, वो घर में बैठकर टॉयलेट नहीं करेगा, वो फिर भी बाहर जाएगा। यानी कि घर में टॉयलेट है पर लेकिन इंसान बाहर जा रहा है ओपन डेफिकेशन के लिए। तो इसके चलते सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या देखने को मिलती है कि शौच करने बाहर जा रहा है, घर में टॉयलेट है, तो ये इसका बिहेवियर है कि ये घर में ही इसको टॉयलेट नहीं, घर में ही इसको शौच नहीं करना है, बाहर जाना है। तो ये जो घर में टॉयलेट बनाया गया है इसका कोई मतलब नहीं रह जाता है, यानी कि पर्सन जो है वो फिर भी बाहर जा रहा है यहाँ पर एक तरीके से फ्रेश होने के लिए। तो ये क्या है, ये बिहेवियर है। अगर इसका बिहेवियर यहां पर चेंज हो जाता है, घर में टॉयलेट यूज करने लगे, तो बहुत सारी बीमारियों से यहां पर बचा जा सकता है। तो ये जो बिहेवियर चेंज करने का भी काम किया गया स्वच्छ भारत मिशन के तहत। तो यहां पर अभी जो बात बोली जा रही है, ये बात जो बोली जा रही है कि कोविड नाइनटीन के चलते यहां पर कई सारे बिहेवियर चेंज आगे आने वाले टाइम में होने वाले हैं। सबसे इंपॉर्टेंट जो वर्ड यहां पर यूज किया गया है यह Social Marketing. Social Marketing क्या होती है, एक तरीके की अप्रोच होती है जो कि यहां पर यूज की जाती है डेवलप करने के लिए कि चेंज करना या फिर मेंटेन रखना पीपल का बिहेवियर, इंडिविजुअल या फिर सोसाइटी होल, यानी कि एक तरीके से चेंज करना किसी पर्टिकुलर चीजों के लिए बिहेवियर। तो कोविड नाइनटीन जो यहां पर है इसके चलते अभी यहां पर सोशल मार्केटिंग कैंपेन चलाए जा रहे हैं एक तरीके से जो बिहेवियर चेंज करने के लिए, ताकि फ्यूचर में कोई बीमारी न हो उसको रोका जा सके। इसमें बहुत सारी चीजें आप लोगों को देखने को मिलेगी। एक छोटा सा उदाहरण आप लोगों को मैं दिखाता हूं, जैसे कि यहां पर अगर आज के डेट में कोई फ्री शॉपिंग बिहेवियर अगर आप लोगों को देखने को मिलता है, पहले क्या करते थे, किसी भी दुकान में जाकर घुस जाते थे तो यहां पर बोलते थे चाहे खरीदना हो चाहे नया खरीदना हो, वो नहीं करते कि एक तरीके से विंडो शॉपिंग करने पहुंच गए, घूमने फिरने के लिए पहुंच गए कि भैया ये कितने का है, नहीं पसंद आया रख दिया। वो उसमें वॉशरूम नहीं सॉरी जो ट्राई रूम है उसमें चले गए, ट्राई रूम में लेकर पंद्रह बीस कपड़े ले गए और उनको ट्राई किया फिर वापस फेंक दिया। अब आपने ट्राई कर लिया वापस फेंक दिया, पता चला कोई कोविड नाइनटीन का मरीज है, वो भी यहां पर आया था, उसको सिम्टम्स थे हल्के फुल्के, वो भी उसको चेक करके गया, ट्राई करके गया, पसीने थे उसको और उसने पहन लिया। आज की डेट में आने वाले टाइम में अब लोग इसको ट्राई करते हुए भी डरेंगे, किसी भी चीज को टच करते हुए डरेंगे, जो सामान खरीदना है उसी को टच करेंगे, अवॉइड करेंगे। यहां पर स्टाफ के साथ में भी ज्यादा हाथ वाथ मतलब डिस्टेंस बनाकर रखी जाए, ऑनलाइन पेमेंट करना ज्यादा पसंद करेंगे, ज्यादा सैंपल को भी टच करना पसंद नहीं करेंगे, जो जरूरत है उसी को चीजों को लेंगे, क्यू में रख रख कर काम करेंगे, यानी कि इधर उधर घूमते फिर रहे हैं सारे। तो ये सारी चीजें जो हैं, अगर ये सारी चीजें आप लोगों ने बिहेवियर में नहीं लाई आने वाले टाइम में, तो इस बीमारी को रोकने वाले नहीं है, यानी कि ये बीमारी और लार्ज स्केल पर बढ़ने वाली है। तो ये बातें यहां पर बोलने की कोशिश की जा रही है। यानी कि कोविड नाइनटीन जो है वो एक तरीके से ये तो सही है कि आप लोग इकोनॉमी को रिस्टोर कर रहे हैं, वो सारी चीजें आप लोग पर, लेकिन पॉलिसीज को भी सही कर रहे हैं, सही बात है, मेडिकल भी सही कर रहे हैं, सही बातें हैं, पर लेकिन आप लोगों को यहां पर बिहेवियर के ऊपर भी फोकस देना पड़ेगा। यानी कि बिहेवियर चेंज भी अगर नहीं आया तो फिर ये बीमारी ऐसी रहेंगी कि आगे भी निकल कर आएंगी। यानी कि जैसे मैं आप लोगों को बोलता हूं, अगर मॉर्निंग में एक बार आप लोग उठना स्टार्ट कर देते हैं, एक्सरसाइज करना स्टार्ट कर देते हैं, पानी पीना स्टार्ट कर देते हैं, वाटर, तो आप लोग एक तरीके से बिहेवियर में आप लोगों के आ जाएगा, तो वो लाइफ टाइम आप लोगों को उसका फायदा देखने को मिलेगा। पर लेकिन अगर चेंज नहीं करेंगे तो जैसे जैसे आप लोग थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे, उम्र दराज थोड़ी सी उम्र बढ़ेगी, तो वैसे वैसे लाइफ में दुनिया भर की प्रॉब्लम आप लोगों को देखने को मिलेंगी। खाना पीना वैसे ही इतना ज्यादा मिलावटी आता है, तो जो लेवल पर आप लोग काम कर सकते हैं कम से कम उसी लेवल को आप लोग ठीक करके चलिए। तो सुबह को उठकर हल्की फुल्की एक्सरसाइज जरूर कीजिए ताकि आप लोगों की बॉडी जो है वो फिट रह सके। तो साइंस जो है आज के डेट में अगर आप लोग बात करेंगे, जो मैंने बात की सोशल मार्केटिंग के बारे में, तो बेसिकली बिहेवियर को चेंज करने की बात करते हैं और ये दोनों को फायदा पहुंचाएगी। जो टारगेट आप लोग करना चाह रहे हैं इस चीज को लिए सही करने के लिए, उसके लिए भी और सोसाइटी के लिए भी फायदा पहुंचाएगी। पब्लिक हेल्थ, सेफ्टी, इन्वायरमेंट के लिए, इन सब के लिए यहां पर ये काफी इंपॉर्टेंट है और ह्यूज इंपैक्ट यहां पर डालती हुई नजर आएगी अगर इसको इफेक्टिवली यूज किया जाता है तो। तो यहां पर जो बात की जा रही है वो सोशल मार्केटिंग के बारे में। आज के डेट में कई बार आप लोगों ने देखा होगा मोदी जी भी आते हैं आप लोगों को यहां पर बोलने के लिए कि आप लोग ऐसा कीजिए वैसा कीजिए, तो इससे क्या होता है एक सोसाइटी में बिहेवियर देखने को मिलता है कि चेंज हो रहा है। नेक्स्ट यहां पर बात की जा रही है हेल्थ बिलीफ मॉडल के बारे में। ये मॉडल यहां पर दिया गया था अरविंद एम रोसेनस्टॉक के द्वारा। इनके द्वारा सजेस्ट किया गया था कि बिहेवियर जो है वो यहां पर एक तरीके से जो बिहेवियर है, डिजायर अगर आप लोग करें तो कई सारी बीमारी से आप लोग बच सकते हैं। जैसे मैं आप लोगों को बताऊं मोटे मोटे तौर पर, जैसे ही मौसम चेंज होता है, सर्दी आ रही है, अगर उसके हिसाब से आप लोग अपना पैटर्न चेंज करना स्टार्ट कर दें, तुरंत उसके कपड़े निकाल लीजिए, तुरंत उसी तरीके से आप लोगों को अपना जो नहाने पीने का थोड़ा ध्यान रखना है, पानी जिस किस तरीके से लेना है। गर्मी आ रही है तुरंत आप लोग थोड़ा सा ध्यान रखिए, गर्मी से बचें, डिहाइड्रेट होने से आप लोग थोड़ा सा एक तरीके चीजों को रखिए कि पानी आप लोग पीते रहें, ठीक है। तो इस तरीके से एक तरीके से आप लोगों को बिहेवियर चेंज करना पड़ेगा थोड़ा सा। तो इसी के चलते दो बातें इनके द्वारा बोली गई हैं, दो मॉडल की बात की जा रही है। एक तो बात की जा रही है यहाँ पर लाभ के बारे में, यानी कि कथित लाभ। तो इसका मतलब क्या होता है कि जो इफेक्टिव एक्शन है जो एक तरीके से अवेलेबल होते हैं रिड्यूस करने के लिए थ्रेट, तो उसके ऊपर फोकस किया जाता है। दूसरा क्या क्या ऑब्स्टिकल आ रहे हैं, क्या क्या बाधाएं आ रही हैं, जो चीजें इंप्लीमेंट कर दी जा रही है उसके चलते। तो ये चीजें आप लोग यहां पर समझनी पड़ेंगी और उसको तब इंप्लीमेंट करना पड़ेगा। यानी कि एक तो फायदा कैसे करना है, एक दूसरे इसको कंट्रोल कैसे करना है। तो सबसे बड़ी बात यहां पर ये है। तो अडेप्ट करने की बात की जा रही है डिजायर बिहेवियर, एक तरीके से इसमें इमोशनलिटी बहुत बड़ा रोल प्ले करती है यहां पर। अगर आप लोग देख सकते हैं, जैसे कि आप लोगों ने कई बार देखा होगा, अगर घर पे आप लोग बात नहीं मान रहे हैं और कोई आप लोगों की मम्मी सीधी है वो पिटाई नहीं करती है, तो आप लोगों को इमोशनल करने की कोशिश करती है कि देखो ऐसा करो नहीं तो मैं ऐसा कर दूंगी, मैं खाना नहीं खाऊंगी जब तक आप मेरी बात नहीं मानोगे, ठीक है। बच्चे भी इमोशनली ब्लैकमेल करते हैं माँ बाप को कि ये दिला दो वरना तब तक हम लोग खाना नहीं खाएंगे। तो ये इमोशनलिटी जो है बहुत बड़ा रोल प्ले करती है, ठीक है, एक तरीके से। पर लेकिन इमोशनलिटी आप लोगों को यूज करनी सीखनी पड़ेगी, नॉट जस्ट ओनली इंफॉर्मेटिव और एजुकेशनल, इमोशनलिटी भी यहां पर होनी चाहिए। जैसे सिगरेट सेल के बारे में आप लोग बात करते हैं, सिगरेट सेल जो है वो यहां पर एग्जाम्पल है कि एक तरीके से अगर आप लोग इसमें ढंग से इमोशनलिटी डालकर, कई सारे एडवर्टीजमेंट आप लोगों ने देखे होंगे, उसको अगर यूज किया जाता है, उसको कहीं ना कहीं जो पब्लिसाइज किया जाता है आज के डेट में, तो कम से कम जो इंसान लत लग चुकी है, अगर इमोशनलिटी उसको बोली जाए, इमोशनलिटी के थ्रू एडवर्टीजमेंट किया जाता है कि पापा पीना छोड़ दो, कि हाँ ये हो जाएगा वो हो जाएगा। एक तो बोल रहे हैं कि एजुकेट कर रहे हैं उनको कि इससे बॉडी बर्बाद हो जाती है, इससे ये हो जाता है, इससे आप लोगों की डेथ हो जाएगी, ये हो जाएगा, ठीक है। तो वो इंसान के दिमाग में नहीं फंसती है। पर लेकिन जब बोला जाता है कि आपके बच्चे अनाथ हो जाएंगे, आपके बच्चों को कौन पढ़ाएगा, वो सड़कों पर आ जाएंगे, तो उससे ज्यादा इंपैक्ट पड़ता है दिमाग पर, ठीक है। तो कहने का मतलब ये कि इमोशनलिटी को लेकर थोड़ा सा चलना पड़ेगा और इसी का यूज हमारे प्राइम मिनिस्टर कई बार करते हैं। जनता कर्फ्यू के बारे में बात की गई तो लोगों ने काफी अच्छे से इंप्लीमेंट किया गया। लाइट जलाने की बात की गई, जो मोमबत्ती वगैरह जलाने की लाइट बंद करने की बात की गई, तो वहां पर आप लोग देख सकते हैं। बांग्लादेश में भी नाइनटीन सेवेंटीज में जब बांग्लादेश बनाया गया नई कंट्री पाकिस्तान से अलग करके, उस टाइम पर लिमिटेड रिसोर्स थे, तो फैमिली प्लानिंग के बारे में बात की गई, तो उन्होंने काफी अच्छे से उसको फॉलो किया। तो इमोशनलिटी भी आप लोग बहुत बड़ा एक हथियार यूज कर सकते हैं यहाँ पर इन सब सिचुएशन को कंट्रोल करने के लिए। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है जो कि आप लोगों को पता होना चाहिए और इसको यूज भी आप लोगों को करना है। तो इसी के बारे में यहाँ पर ये बातें बोली गई हैं। तो इंपॉर्टेंट फैक्ट है यहाँ पर कि आप लोग सोशल बिहेवियर चेंज करके चलें। और जैसा मैंने आप लोगों को बताया था, आने वाले टाइम में कई सारी चीजें और भी चेंज होने वाली हैं। जैसे मास्क पहने हुए लोग आप लोगों को नजर आएंगे, हाथ मिलाने से दूर रहेंगे, नमस्ते करते हुए आप लोगों को नजर आएंगे। जैसे कि अभी मैंने बात की स्टोर में जाकर कपड़ा चेंज करने से लोग बचेंगे, पैक्ड जो ज्यादा सामान लेने की कोशिश करेंगे, अगर किसी ने चेंज कर लिया तो उसको अलाउ नहीं करेंगे। हालांकि चेंज करना भी अपना नंबर देखिए जो भी है और उसको देखिए, फिर उसको धुलकर फिर वहां पर रखा जाएगा। कुछ ऐसी सिचुएशन आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो बहुत सारी चीजें आने वाले टाइम में चेंज होने वाली है। कंट्री भी एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट रहना यहां पर कम करेगी, ये भी एक फैक्ट यहां पर आप लोगों को देखने को मिलने वाला है। तो ये तमाम मुद्दे हैं जो आने वाले टाइम में जिनके आप लोगों को यहां पर चीजें चेंज होती नजर आएंगी। नेक्स्ट यहां पर जो ये नीट जब से हमारी कंट्री में आया एन डबल ई टी, इसको बोलते हैं national eligibility cum entrance test. तो ये किसके लिए होता है, तो पहले तो आप लोग ये याद रखिए, ये जो होता है बेसिकली ये एंट्रेंस एग्जाम होते हैं एमबीबीएस और जो यहाँ पर बीडीएस होते हैं, खासकर मेडिकल में यहाँ पर एग्जाम में उसमें एडमिशन लेने के लिए मेडिकल कॉलेजेस में। तो ये नेशनल लेवल का बना दिया यहाँ पर। इसमें चलते सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या होगी, पहले स्टेट लेवल पर चीजें होती थी, पर लेकिन वहां पर आप लोगों ने पता होगा कि अगर तुम्हारे पास में पचास साठ लाख रुपए है तो तुम डॉक्टर बन जाओगे, तो वो सिचुएशन वहां पर देखने को मिलती थी। तो धांधलेबाजी को देखते हुए यहां पर नेशनल लेवल का टेस्ट लाया गया। पर लेकिन यहां पर कई सारे आर्टिकल पहले भी इसके बारे में लिखे जा चुके हैं। पहले तो ये बोला गया कि अलग अलग राज्य में अलग अलग एजुकेशन सिस्टम है। कई सारे राज्य ऐसे हैं उनके बाबा दादा ने वही किताबें पढ़ी हैं, उनके फादर्स ने पढ़ी हैं और आज वो पढ़ रहे हैं। तो ऐसा अब तक सिस्टम वहां पर चेंज नहीं हुआ है। और एजुकेशन लेवल कई बार आप लोगों को देखने को मिलता है कैसा है, जैसे बिहार की एक news निकल कर आई थी, वहां पर जो नकल दिखाई गई थी कि बिल्डिंग पर चढ़कर स्पाइडरमैन बनकर वहां पर सब नकल पकड़ा रहे थे, तो ऐसी चीजें आप लोगों को देखने को मिलती हैं। तो आप लोग ये समझिए, एक बच्चा बिहार से निकल कर आ रहा है या फिर यूपी से निकल कर आ रहा है, वहां पर एजुकेशन सिस्टम की अगर आप लोग बात करते हैं तो ये माना जाता है कि अप टू द मार्क नहीं है। अगर गवर्नमेंट के बारे में आप लोग बात करेंगे तो वहां से वो बच्चा निकलकर अब नेशनल लेवल के कंपटीशन में आ रहा है, तो आप लोग ये समझिए कहां से वो नेशनल लेवल पर कंपीट कर पाएगा। तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम यहां पर देखने को मिल जाती है। तो कम से कम आप लोग स्टेट लेवल पर जो जो एजुकेशन सिस्टम है उसको उभारिए, सही डायरेक्शन में लेकर चलिए, तब आप लोग चीजों को ढंग से लेकर चलिएगा। तो ये काफी बड़ी बात यहां पर बार बार बोली जाती है। तो ये काफी बड़ी जो नेगेटिव चीज है यहां पर ये निकल कर आती है कि किस तरीके से सिचुएशन को आप लोग यहां पर टैकल कर सकते हो, क्योंकि यहां पर जो राइटर है वो भी यही बात बोलने की कोशिश कर रहे हैं कि एजुकेशन जो है यहाँ पर ओवर सेंट्रलाइज कर दी गई है। इससे जो है वो बच्चे भी काफी ज्यादा फ्रस्ट्रेट फील कर रहे हैं, क्योंकि अगर कोई बच्चा सीबीएसई स्कूल से पढ़ा हुआ है, एक तरीके से आईसीएसई से पढ़ा हुआ है, तो उसका तो लेवल अच्छा रहता है, अच्छा एजुकेशन सिस्टम मिला है, पर लेकिन जो स्टेट से निकल कर आ रहा है तो फिर से आप लोग एक ऐसे पर्टिकुलर डिवाइड कर दे रहे हैं कि एक साइड में इंडिया हो गया और दूसरी साइड में भारत हो गया, तो भारत भारत ही रह जाएगा और इंडिया जो है वो वर्ल्ड लेवल पर पहुंचेगा। तो ये यहाँ पर डिवीजन देखने को काफी लार्ज स्केल पर मिलता है। तो वही सारी बातें हैं कि स्टूडेंट फ्रेंडली होना चाहिए यहाँ पर, पर लेकिन वो सिस्टम यहाँ पर देखने को नहीं मिल रहा है। तो ये आप लोग जरूर ध्यान रखिएगा कि इसके बारे में जो बात की जा रही है कि ये किससे रिलेटेड है, ये क्वेश्चन आप लोगों से पूछ लिए जाते हैं। लेक मैनिटोबा के बारे में बात की जा रही है, तो ये जो लेक है बोला जा रहा है कि कनाडा की थर्टींथ लार्जेस्ट लेक है। दूसरा बोला गया यहाँ पर जो ये लेक है ये नॉर्थ में आप लोगों को देखने को मिलती है, लेक वी, लेक विनीपेग, विनीपेगोसिस, जिसके बारे में हम लोगों ने डिस्कस भी किया था। कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? One two both neither one no two, सही आंसर आप लोगों को बताना है। तो सही आंसर जो है यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं क्या है सही आंसर यहाँ पर। सही आंसर यहाँ पर इसका बी, बी कैसे हो गया, ए है सही आंसर, ठीक है, इसको चेंज कर दूंगा मैं, तो ए है यहाँ पर सही आंसर। बेसिकली क्या है सही आंसर यहाँ पर, जो कनाडा में है सही बात बोली गई है, पर लेकिन जो दूसरी स्टेटमेंट बोला गया है कि जो लेक यहाँ पर ये है यहाँ पर विनीपेगोसिस, तो इसके नॉर्थ में इसको बोला गया जबकि इसके साउथ में है, ठीक है। यहाँ पर दो लेक हैं, एक है लेक विनीपेगोसिस जिनके बारे में हम लोगों ने डिस्कस किया था, और एक है लेक यह है विनीपेग। तो विनीपेग बड़ी लेक है यहाँ पर, इसका मतलब ही बड़ा होता है और इसका यहाँ पर छोटा होता है, ठीक है। ये यहाँ पर सिडार लेक जो कि आप लोगों को देखने को मिल रही है, ये सारी लेक कनाडा के अंदर आप लोगों को देखने को मिलती हैं। तो इसके बारे में आप लोग आइडिया रखिएगा, इसके बारे में डिस्कस भी हम लोगों ने किया था। तो ये था टोटल आज का डिस्कशन। और फिर से मैं आप लोगों को बोल रहा हूं, आंसर राइटिंग ग्रुप जो है उसका लिंक वीडियो के नीचे मिलेगा, उसको आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में, यहां से पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा। बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करो यार, तब तक के लिए जय हिंद।